नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट एंड दोस्त आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और एक नई वीडियो में। दोस्तों, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने भी किसी बैंक या एनबीएफसी या लोन एप्लीकेशन के माध्यम से लोन लिया है और आप उसका भुगतान करने में प्रेजेंट टाइम में असमर्थ है, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं आपको पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी जो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। और गाइस, अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो कृपया करके आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक करें। और गाइस, अगर आप इस वीडियो को YouTube पर देख रहे हैं तो कृपया करके आप हमारे YouTube CHANNEL को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑन कर दें ऑल नोटिफिकेशन को। उससे क्या होगा, कोई भी हमारे द्वारा वीडियो लेकर के आई जाएगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो चलिए ज़्यादा वक्त ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं, ऐसी बहुत सारी प्ले स्टोर पर एप्लीकेशन है जो कि इलीगल एक्टिविटीज़ करती हैं। अगर व्यक्ति इनका भुगतान ना करे, लोगों को ये डराती हैं, धमकाती हैं और उनकी इज्जत पर प्रॉपर तरीके से प्रहार करती हैं। दोस्तों, आपके मन में ये आता होगा कि ऐसा कार्य करती है कौन सी एप्लीकेशन जो RBI से रजिस्टर्ड नहीं है। दोस्तों, जैसा कि मैं बहुत सारी वीडियोस में आपको पहले ही बता चुका हूं कि नहीं, ऐसा नहीं है, जो RBI से रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है वो भी इस प्रकार की हरकत कर रही हैं आज की डेट में देखा जाए। दोस्तों, आपको पता होगा आज से कुछ टाइम पहले कुछ ऐसी एप्लीकेशन थी प्ले स्टोर पर जो कि बेहद ही गलत थी, जिनको पूरे तरीके से हटा दिया गया है, पूरे तरीके से बैन कर दिया गया है। लेकिन अब देखा जा रहा है प्ले स्टोर पर ऐसी बहुत सारी एप्लीकेशन आ रही हैं अपना नाम बदल बदल के, जो कि गलत कार्य कर रही हैं। दोस्तों, आपको पता होगा मैंने एक पोस्ट डाला था कम्युनिटी में जिसमें बताया था कि हमारे सूत्रों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बावन ऐसी फिनटेक एनबीएफसीज हैं जिन पर प्रॉपर तरीके से लगाम लग सकती है, उन पर एक्शन हो सकता है। तो दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने मुझे ईमेल किया कि सर वो कौन सी एनबीएफसी हैं, कृपया करके उनका नाम बताइए, कौन सी एनबीएफसी इस पर प्रॉपर एक्शन हो गया। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं अभी उन एनबीएफसी पर प्रॉपर तरीके से तहकीकात चल रही है, हमारे पास में कोई लिस्ट नहीं आई है, लेकिन हमारे पास में ये जानकारी आई है कि 52 एनबीएफसी ऐसी हैं जो कि प्रेजेंट टाइम में अवैध वसूली कर रही हैं। उन पर पूरे तरीके से सरकार शिकंजा कसेगी और उन पर एक बड़ा एक्शन लिया जाएगा। आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, मैं अपने Twitter अकाउंट का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आपको अगर किसी भी एनबीएफसी से इस प्रकार का इशू क्रिएट हो रहा है जो कि आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में कॉल करके आपको प्रताड़ित कर रही है, आपको डरा रही है, आपके साथ में ब्लैकमेल कर रही है और अवैध वसूली कर रही है, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है उसको लेकर के आप ट्विटर पे ट्वीट कीजिए और हमें साथ में साथ टैग कीजिए, जिससे कि हम दिखा सकें सरकार को, RBI को कि देखिए कितने लोग प्रताड़ित हैं, कितने लोग परेशान हैं। ये कार्य आपको इंस्टेंटली करना होगा। हमने अपने Twitter अकाउंट का जो लिंक है, मैं फिर दोबारा बोल रहा हूँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप इंस्टेंटली हमें जाकर के फॉलो कीजिए। दोस्तों, जब तक इनका पूरे तरीके से सफाया नहीं होगा मैं चुप नहीं बैठूंगा, इसी प्रकार से आवाज़ उठाता रहूंगा। और दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, आपको किसी भी व्यक्ति से डरने की जरूरत नहीं है, किसी भी बैंक या एनबीएफसी या किसी भी लोन एप्लीकेशन से डरने की जरूरत नहीं है। देखिए दोस्तों, आपने लोन लिया है, ठीक है, आप एक प्रॉपर तरीके से उसका भुगतान भी करेंगे। लेकिन समस्या यहाँ पर किस बात को लेकर के आ रही है कि प्रेजेंट टाइम में आपके पास में पैसा नहीं है, आपको काफ़ी प्रताड़ित किया जा रहा है, आपको काफ़ी डराया जा रहा है, आपको काफ़ी धमकाया जा रहा है, इवन आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में कॉल करके आपको ब्लैकमेल किया जा रहा है। आप कोई चोर नहीं है, आप कोई क्रिमिनल नहीं है, ठीक है, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। अगर मानो कोई व्यक्ति, मान लो कोई पैसा नहीं दे रहा, तो जाओ भाई लीगल एक्शन लो, क्यों नहीं लेते? लेकिन इनको पता है कि हम गलत हैं, हम उल्टे ही फंसेंगे, इस वजह से ये आपके ऊपर किसी प्रकार का प्रेजेंट टाइम में ना तो लीगल एक्शन ले सकते हैं और ना ही आगे ये लेंगे। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, एक साथ जुड़िए और एक साथ जुड़ करके जितना हो सके ट्विटर के माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट कीजिए। और आपके माइंड में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि आरबीआई के द्वारा बावन एनबीएफसी जो हैं पूरे तरीके से जो इनके लाइसेंस हैं वो टर्मिनेट कर दिए गए हैं। तो दोस्तों बता दूं ऐसा अभी कुछ भी नहीं हुआ है। अगर ऐसा होगा तो आपको अपडेट मैं कर दूंगा, मैं कम्युनिटी पोस्ट में पोस्ट डाल देता हूं, ठीक है दोस्तों। तो आप मुझे जरूर बताइए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही जानकारी प्राप्त करने के लिए आपके अपने YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आप मुझसे कुछ इंपॉर्टेंट बात करना चाहते हैं, कुछ चीज़ शेयर करना चाहते हैं, कुछ हेल्प लेना चाहते हैं, तो गाइज मुझे आप ईमेल कर सकते हैं, अपना नंबर वगैरह दे सकते हैं। पॉसिबल होगा तो मैं आपको इंस्टेंटली कॉन्टैक्ट जरूर करूंगा। अगर मुझे लगेगा कि हाँ भाई वाकई में ही इस व्यक्ति का केस जो है बहुत मतलब गंभीर है, तो डेफिनेटली मैं आपको कॉन्टैक्ट करूंगा। बट आप अपना मोबाइल नंबर उसमें मेंशन जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।